अररिया वाले सापधान हो जाएं यदि आप अररिया से हैं तो इलाज के लिए बगएर एंबुलेंस के सदर अस्पताल जाने के जिर्रत ना करें नहीं तो आपको तरपता छोड़ दिया जाएगा जी हाँ ऐसा ही कुछ मामला पेश किया अररिया के सौस्त विभाग ने जो इनसानियत को शर्म सार कर दिया है आपको बता दे कि सिम्राहा था ना अंतरगत मानिकपूर्ज स्कूल डोला से आई प्रसूता महिला ने विवस होकर अस्पताल के गेट पर ही बच्चे को जन दिया महिला के परिजनों ने बताया कि उनके मरीज को अस्पताल कर्मियों के दोरह एडमिट करने से एंकार कर दिया गया साथ ही उन्होंने बताया कि टेम्पू से आने के कारण मरीज को सदर अस्पताल की नर्स ने एडमिट करने से मना कर दिया महिला के साथ आई आशा रूपा कुमारे ने बताया कि अस्पताल की नर्स ने कहा कि यदि पेशिंट को एंबुलेंस से लेकर आते तो उसे एडमिट किया जाता लेकिन आप लोगों ने उसे टेमपू से लेकर आया जिस कारण उसे एडमिट नहीं किया जा सकता है इतना ही नहीं डिलीबरी कराने आई महिला को गेट के बाहर तरपता छोड़ दिया जहां गेट के बाहर ही उस महिला ने बच्चे को जन दिया अस्पताल प्रशा कारों के हस्तचेप के बाद महिला को उसके नबजात शिशू के साथ अस्पताल में एडमिट किया गया तो जनम पंजी नहीं बनेगा यहीं बात है आप क्या है हम आसा है क्या नम आपका रूपा कुमारी इसकी असेंट को आप ही लेक्या आए थे हम साधी घर से आए तो इसलिए आप एंबुलेंस का नम्मर नहीं लोग दे पाई लोग पहले अगवात निकल गई हम पीछे साधी ओर साय कई अधुएए खाई जाइए यहां आप दोग दो लिए आधी खार सिंःा असे हो एंपलाव को आपकशें। बच्चा कहां पर हुआ है तो बोला हुआ कहां लेके जाए तो बोला हुआ ने लेंगे लेंगे कि कोले से बॉंध है अपी बता है अगर कोल से जो बॉंध है अतना पबलिंग जो आएगी तुसको क्या करें समर्जा एकर मतलब यहीं हुआ सरकारी होस्पीटल पाला कौन से यहीं पर है देर गंधास से अब प्यासेंट आपको कौन है चोटी भाभी है चोटी भाभी है बोला ही देरा उसको जब परभलम है त्ला करा उसको कहां लेके जाए तो कि अ कि